नमस्कार, मेरा नाम रविकांत चौरसिया है और आप देख रहे हैं BOLTA KHAGARIA। आज 22 मार्च है, यानी जनता कर्फ्यू। प्रधानमंत्री मोदी जी के आह्वान पर पूरे देश में जनता के द्वारा जनता कर्फ्यू लगाया गया है, जिसका असर बिहार के खगड़िया में भी व्यापक असर देखा जा रहा है। गांव से लेकर शहर तक, हर गांव मोहल्ले तक, हर घर तक सन्नाटा पसरा है। लोग अपने अपने घरों में सेफ महसूस कर रहे हैं, बाहर निकलने से परहेज कर रहे हैं। वहीं देश के प्रधानमंत्री ने आह्वान किया था कि कोरोना वायरस की रोकथाम को लेकर हर लोग अपने अपने घरों में ही रहे, महज 14 घंटे की बात है। वहीं यह खगड़िया के शहरों की यह स्थिति है कि आप सीधी तस्वीर में देख सकते हैं किस तरह से सारे प्रतिष्ठान बंद हैं, हर दुकानें बंद है, चलने फिरने वाले मुसाफिर भी अपने अपने घरों में कैद हैं और उन्हें यह अंदाजा है कि अगर हम अपने घरों में अगर सेफ रहते हैं तो कहीं न कहीं कोरोना वायरस जो तीव्र गति से फैलने की उम्मीद रखता है और उनकी उम्मीद पर पानी फिर जाएगा और कोरोना हारेगा और खगड़िया जीतेगा। यह खगड़िया के कचहरी रोड का सीन है, जहां हर वो दुकानें बंद पड़ी है, चलने फिरने वाले लोग। वहीं खगड़िया से महज कुछ दूर, कई किलोमीटर दूर जो है ये ओलापुर गंगौर गांव की यह तस्वीर है। शहर से लेकर गांव तक के लोगों में इतनी जागृति उत्पन्न हुई है कि कोरोना वायरस से लड़ने को हर लोग तैयार है, हर लोग बेताब है और चुनौती दे रहा है कोरोना वायरस को कि हम जीतेंगे और तुम हारोगे। आपको बता दें, कोरोना के कहर से कहर को कम करने के लिए 14 घंटे का जनता कर्फ्यू 22 मार्च यानी आज सुबह 7 बजे से रात्रि के 9 बजे तक जनता के द्वारा लगाए जा रहे हैं। कोरोना से जंग के लिए 14 घंटे परीक्षा की घड़ी है। इसके लिए आपको घर पर रहकर कोरोना को फैलने से रोकना है। दरअसल देश में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, ऐसे में जनता कर्फ्यू जरूरी हो गया है। आपको बता दें, जनता कर्फ्यू में आपको कुछ नहीं करना है, यही आपके लिए सबसे बड़ा काम है। 14 घंटे घरों में कैद रहना है, जनता कर्फ्यू की सबसे बड़ी चुनौती है। आपको अपने घरों पर रहना है, बाहर निकलने से बचना जरूरी है। क्यों जरूरी है, आइए हम बताते हैं। जनता कर्फ्यू जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा लागू इस कर्फ्यू का मकसद कोरोना वायरस को समुदाय के बीच फैलने से रोकना है, कोरोना वायरस को बढ़ने से रोकना है और संक्रमण की चैन को तोड़ना है। जितने कम लोग घर से निकलेंगे और एक दूसरे से जितना कम मिलेंगे उतना ही कोरोना कंट्रोल में रहेगा। इसलिए जनता कर्फ्यू को लागू किया गया है। जनता कर्फ्यू के दौरान घर में टीवी देखिए, बच्चों के साथ घर में खेलिए, परिवार के साथ वक्त बिताइए या कुछ और काम कीजिए, लेकिन घर के बाहर मत निकलिए। कोशिश मत कीजिए, सिर्फ घर के बाहर ना निकलने का काम आपको करना है। जनता कर्फ्यू के बीच लोगों को कम से कम बाहर निकले और इसके लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर ज्यादा से ज्यादा रोक लगा दी गई है। पूरे देश में सन्नाटा है तो वहीं खगड़िया में भी सन्नाटा है, ताकि उन कोरोना वायरस को रोका जाए, ताकि किसी भी व्यक्ति का घर नहीं उजड़े, किसी के परिवार के चेहरों पर से मुस्कान नहीं गायब हो। उन परिवार वालों की मुस्कान को बचाने के लिए, अपनी जिंदगी बचाने के लिए, दूसरों की जिंदगी को सुरक्षित करने के लिए आज जनता कर्फ्यू लगाना और उन्हें निभाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह तस्वीर खगड़िया के विभिन्न गांवों की है, विभिन्न प्रखंडों से हम तक पहुंचाई गई है और इस नजारा आप देखिए किस तरह से जनता ने अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उन आदेशों का पालन किस तरह से बेखूबी से कर रहा है, ताकि हर लोगों की जिंदगी सुरक्षित हो। भारत जो एक मैसेज हर हमेशा विश्व में देने का काम करता है, कहीं ना कहीं आज वह चरितार्थ हो रहा है कि आज पूरा देश इस कोरोना की लड़ाई को लड़ने के लिए एक मुट्ठी में बंधे हुए हैं, एक सूत्रों में बंधे हुए हैं और इस कोरोना को मात देने के लिए डटे हुए हैं अपने अपने घरों में। अब देखना लाजमी है कि आखिरकार लाख कोशिश करे कोरोना अपना पैर पसारने के लिए, लेकिन उनके तमाम कोशिशों पर पानी फेरने के लिए भारत के और खगड़िया और बिहार के एक एक लोग जो है पूरी मुस्तैदी से खड़ा है। तो वहीं यह गांवों की भी तस्वीर है, गांव में भी और शहरों में भी कोई लोग नजर नहीं आ रहे हैं। सब अपने अपने घरों में अपने अपने प्रतिष्ठान को बंद कर घर में कैद हैं और उन्हें उम्मीद है कि कोरोना हारेगा और बिहार खगड़िया समेत पूरा देश जीतेगा। ये लड़ाई सिर्फ एक प्रधानमंत्री और किसी पॉलिटिशियन, किसी पदाधिकारी का नहीं है, यह आम लोगों की लड़ाई है। यह एन एच थर्टी वन बलवाही का नजारा है। यहाँ पर इक्के दुक्के गाड़ियां चल रही है और इसके अलावा कोई भी यातायात वाहन है, कोई भी वाहन नहीं चल रही है। और इसके साथ ही साथ आने जाने वाले लोगों में कितने उत्साह है और कितना लोगों के अंदर जो है
बंद करने के लिए कोरोना वायरस
क्या बोले?
जागरूकता है, जरा सुनिए।
कोरोना वायरस कारण
क्या?
कोरोना वायरस फैला हुआ है ये लेके।
आप लोग पूरा बाजार दुकान बंद रखें, पूरा बाजार बंद है।
जी हाँ पूरा पूरा देश ही बंद है तो।
प्रधानमंत्री के ये बढ़िया कदम है ना।
हाँ बढ़िया कदम है।
क्या करना चाहिए लोगों को?
हाँ?
लोगों को क्या करना चाहिए?
बंद रखना चाहिए।
क्या नाम है आपका?
नवीन कुमार।
दिल्ली से यहाँ तक आ गए लेकिन ट्रेन से उतर गए हैं। बैठिए, धूप में बैठिए और दूरी बनाए रखें उन लोगों से। एक जगह न मतलब घूम फिर मत करें, इकट्ठा न रहें और दूरी बना करके खूब मतलब कि दूरी बना करके कितना दूरी रखें कि उसका सांस आपके सांस तक डायरेक्ट ना हो पाए।
सोना एवं चांदियों का हॉलमार्क जेवर का शोरूम, पता न्यू गोपाल ज्वेलर्स, थाना रोड, खगड़िया।